तो आपकी काफ़ी ज़्यादा कमेंट और रिक्वेस्ट आती है कि भाई आप कैसे गाना निकालते हो अपने piano keyboard के ऊपर या फिर mobile piano के ऊपर, प्लीज़ हमें आपके वाला तरीका बताओ, मतलब कि मैं किस तरीके से सॉन्ग्स को निकालता हूँ, फाइंड करता हूँ अपने mobile piano के ऊपर या फिर piano keyboard के ऊपर या फिर harmonium के ऊपर। तो वही ट्रिक या फिर वही तरीका मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। मेरा नाम है सुपेश और आप देख रहे हैं musical Supesh यूट्यूब चैनल। संगीत सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको ऐसे कंटेंट हर रोज़ इस चैनल पर मिलता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों फर्स्ट ट्रिक या फिर फर्स्ट फार्मूला जो मैं आपको बता दूं, आपको अगर किसी भी गाने को यहाँ पर निकालना होता है तो आप इजीली उसको पाँच मिनट के अंदर भी निकाल सकते हैं। तो वो कैसे? सबसे पहले तो आपको ये सोचना है कि आपको गाना निकालना कौन सा है, ओके। मतलब आपके दिमाग में जब तक यही नहीं है कि आपको निकालना क्या है या फिर आपको बजाना क्या है अपने piano keyboard के ऊपर, तब तक आप गाना निकालोगे कैसे? अगर आप सोचेंगे कि मैं यहाँ पर हाथ चलाऊंगा और ऑटोमेटिकली निकल जाएगा गाना, तो ऐसा नहीं होता है। सब जो खेल होता है वो आपके दिमाग का होता है। आपके दिमाग में जो मेलोडी चलेगी वही आपके हाथ यहाँ पर मेलोडी प्ले करेंगे। सपोज मेरे दिमाग में एक मेलोडी प्ले हो रही है हर हर शंभू सॉन्ग की, तो वो कैसे प्ले होगी? तो ये इसलिए क्योंकि मुझे मालूम है, आपको तो ये मालूम नहीं होगा क्योंकि मैं जो काफ़ी प्रैक्टिस कर चुका हूँ इसके अंदर और काफ़ी मतलब दो सालों से मैं piano यहाँ पर प्ले कर रहा हूँ, इसलिए मुझे आ जाता है। बट आप लोगों की जो है प्रैक्टिस यहाँ पर कम है, तो आप किसी भी सॉन्ग को कैसे फाइंड कर सकते हो ये आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आप जो वीडियो को आधे से ही छोड़ के भाग जाते हो तो आपको यहाँ पर मैं अभी अपने वाली जो ट्रिक, अपना वाला जो फार्मूला है आपको बताने जा रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो बिल्कुल भी लंबा नहीं होने वाला, प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, सपोज आपको यहाँ पर कोई गाना निकालना है तो आप क्या कीजिए, पहले उस गाने को ध्यान से सुनिए। ध्यान से सुनने का मतलब ये नहीं कि आप एक सॉन्ग को सौ बार सुनिए और बोल दीजिए कि भाई मैंने ध्यान से सुन लिया, ऐसा नहीं होता है। आप सॉन्ग को दस बार भी सुनेंगे तो वो किस तरीके से सुनेंगे ये आप पर निर्भर करता है। मतलब कि आप अगर एक गाने को सौ बार सुनते हैं या फिर एक गाने को दस बार सुनते हैं तो उसकी जो मेलोडी है आपके माइंड के अंदर परफेक्टली फिट होनी चाहिए। मतलब सौ में से अस्सी परसेंट तो आपके माइंड में वो मेलोडी फिट होनी चाहिए, जिससे क्या होगा कि आपको काफ़ी ज़्यादा मदद होगी सॉन्ग्स को निकालने के लिए। तो आपको क्या कर लेना, ध्यान लगाकर, मतलब कि आप किसी भी सॉन्ग को सुन रहे तो पूरे फोकस के साथ उसको सुनिएगा, बिल्कुल भी आपके माइंड में दूसरी चीज़ें नहीं आनी चाहिए। केवल और केवल उस सॉन्ग की मेलोडी आपके माइंड में चलती रहे और साथ ही में आप गुनगुनाते रहे, ऐसा कुछ कीजिए। ईयरफोन लगा के आप सॉन्ग को सुन सकते हैं। सॉन्ग को सुनने के बाद आपको एक सॉन्ग को कम से कम 10 से 15 बार भी सुन लिया आपने फोकस के साथ में, तो आप इजीली सॉन्ग को निकाल सकते हैं। बट फोकस के साथ में, ऐसा नहीं कि बस सुने जा रहे हो, ऐसा नहीं करना है, सुनना है पूरे ध्यान के साथ में। तो आपने ध्यान के साथ में सॉन्ग को सुन लिया, आपका जो गाना यहाँ पर रीड भी हो चुका है, मतलब आपका जो गाना है आपके पार्ट भी हो चुका है, मतलब आप जो है बिना गाना सुने या फिर बिना देखे भी उसे गा भी सकते हो। अगर ऐसा हो जाता है, आप मेलोडी उसकी गुनगुनाते हो अपने होठों से या फिर मन में, तो आप इजीली उस सॉन्ग को निकाल सकते हो। सपोज़ मैं यहाँ पर श्रीवल्ली सॉन्ग का जो स्टार्टिंग का म्यूजिक है, सपोज़ मेरे माइंड में ओ मेलोडी चल रही है, तो ओ मेलोडी कैसे प्ले होती है? सपोज़ ये तो मुझे मालूम है कि ये जो मेलोडी है कैसे प्ले होती है, तो मैंने प्ले कर दी, बट आपको मालूम नहीं है कि ये कैसे प्ले होती है, तो आप कैसे ढूंढेंगे इसे, है ना। ये आता है पॉइंट का मुद्दा। तो हम ये जानेंगे कि आप इसे कैसे ढूंढ सकते हो या फिर आप इसे कैसे ढूंढेंगे। सपोज़ आपके माइंड में भी श्रीवल्ली सॉन्ग की जो स्टार्टिंग की धुन म्यूज़िक मेलोडी है वो चल रही है, तो आप उसे कैसे निकालिए। तो पहले आप क्या कीजिए, उस जो मेलोडी के उसको ध्यान से सुनिएगा, सुन लिया आपने, उसके बाद में आपको उसे गुनगुनाए, उसके बाद में आपको उसे गुनगुनाना है। वो गुनगुनाएंगे कैसे आप, हमिंग करके। हमिंग कैसे करनी है, आपको इस तरीके से हमिंग करनी है। सपोज आप अपने मुंह से piano की आवाज़ भी निकाल सकते हैं, टुंग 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 टुंग। आप इस तरीके से कीजिएगा। आप सोचेंगे कि भाई ये क्या पागलपंथी कर रहे हो, बट ये पागलपंथी नहीं है दोस्तों, ये ही मैजिक है। अगर आप किसी सॉन्ग को गुनगुनाते हो तो आप इजीली उस सॉन्ग को निकाल सकते हो। सपोज मैंने यहाँ पर अपने मुंह से piano की आवाज़ निकाली, टुंग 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 टुंग। तो आपको इसे मैच करना है piano की कीज के साथ में। मैंने कैसे आवाज़ निकाली थी, टुंग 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 टुंग। आपको मैच करना है दोस्तों, है ना, आपको मैच करना है और आप इजीली किसी भी सॉन्ग को निकाल सकते हो, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी। आप ऐसा कीजिए, किसी भी सॉन्ग को हमिंग में कन्वर्ट कीजिए, अपने मुंह से piano की वॉइस निकालिए। सपोज मैं यहाँ पर कर्मा धुन प्ले करना चाहता हूँ, तो वो कैसे होगी यहाँ पर देखते हैं उसे भी प्ले करके।
को क्या कर लेना है, पहले इस धुन को अपने माइंड में सेट कर लेना है, उसके बाद में इसकी हमिंग करनी। हम्म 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 ला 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 टिंग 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 टिंग। आप ऐसे हमिंग करके निकालने की कोशिश कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आप किसी भी सॉन्ग को निकाल सकते हो। तो I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना ताकि आपको ऐसे कंटेंट इस चैनल पर मिलता है, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो चलिए मिलती के लिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।